Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया वो LIC housing finance share latest news stock to buy now. कल के दिन पे हमने देखा LIC housing ने अपने Q4 number result declare किया और एज पर एक्सपेक्टेशन नई नंबर आए, लेकिन अभी भी इतने खराब नंबर्स नहीं है जिस हिसाब से आज मार्केट ने सेंटिमेंटल रिएक्शन दिया है स्टॉक के बारे में। लेकिन मैं कह सकता हूँ ये इस समय जो करेक्शन आया आज के दिन पे उसका एडवांटेज लीजिए, स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए। इस साल हम सभी जानते हैं LIC का आईपीओ भी आने वाला है, उसके चलते हुए LIC stock में जो बहुत ही कह सकते हैं बेहतरीन रैली होने वाला है second of the year, second half of the year कह सकते हैं, स्पेशली सितंबर मंथ से जो स्टॉक में रैली चालू होगा, जैसे जैसे आईपीओ की डेट नज़दीक आएगी वैसे वैसे स्टॉक में मोमेंटम बढ़ते जाएगा। बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और इसी वजह से मैं इस स्टॉक आज के दिन पे in spite of below expectation numbers मैं स्पेसिफिकली ये वीडियो बनाया कि जो इन्वेस्टर्स है और जिन्हें डिफेंसिव स्टॉक्स पसंद है उनके लिए स्पेसिफिकली ये वीडियो मैंने बनाया है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ताकि दिन में दो बार कुछ ना कुछ छोटी लर्निंग्स मिले और वीकली ऐसे सात से आठ बड़े वीडियोज़ मिले जिससे आपका स्टॉक मार्केट का इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग दोनों बेहतर हो सके। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत में नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since 2007, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, SIP manager, advisory products से काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। तो चलिए सबसे पहले वीडियो का एक ओवरव्यू ले लेते हैं। In this video we will see insights on LIC Q4 numbers, we will see the MF data for the May month, we will see the returns percentage of the stock, we will see the levels and SMA levels, we will see the NSE delivery report of last 15 days, we will see the chart pattern of the stock. तो चलिए सबसे पहले अगर बात करें तो डिविडेंड की बात करें तो कल के दिन पे डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है along with Q4 numbers. साढ़े आठ रुपये का डिविडेंड डिक्लेयर किया है पर इक्विटी शेयर, यानी पर शेयर आपको साढ़े आठ रुपये का डिविडेंड दिया जाएगा। और ये कह सकते हैं यहाँ पे almost 425% of the face value है, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट कह सकते हैं दो रुपये का फेस वैल्यू, उसके सामने करीबन साढ़े आठ रुपये का यहाँ पे आपको डिविडेंड मिल, मिलेगा इस Q4 numbers के साथ। Q4 numbers की बात करें स्पेसिफिकली तो यहाँ पे अगर हम बात करें टोटल इनकम की बात करें तो एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 की बात करें तो टोटल इनकम था करीबन 4886 CR के आसपास। ये सभी फिगर CR में है, तो करीबन 4880 करोड़ के आसपास बिजनेस था एज पर थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 की बात करें। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 की बात करें तो बिजनेस बढ़कर हो गया था 4923 करोड़ के आसपास। और अगर thirty first December thirty first March 2020 की बात करें, 2021 की बात करें, सॉरी टू बी प्रिसाइज, तो बिजनेस हो चुका है यहाँ पे 4964 के आसपास। तो फ्रॉम 4886 इनकम बढ़ के हो गया 4923 एंड 4923 से इनकम बढ़कर हो चुका है four nine nine four nine six four।
तो कह सकते हैं डिसेंट ग्रोथ हुआ है यहाँ पे from year on year basis, साथ ही में quarter on quarter basis. Exponential या फिर एक्सेप्शनल यहाँ पे ग्रोथ नहीं हुआ है, लेकिन अगर कह सकते हैं ग्रोथ वाइज देखें तो डिसेंट ग्रोथ हुआ है as on year on year basis as well as quarter on quarter basis. Expenses की बात करें तो as per thirty first March twenty twenty expenses था करीबन चार हज़ार साठ करोड़ के आसपास। As per thirty first December twenty twenty expenses थे थ्री नाइन फाइव फोर और as per December as per March twenty twenty one की बात करें तो चार हज़ार छः सौ बारह करोड़ के आसपास एक्सपेंसेस थे। तो यहाँ पे एक्सपेंसेस बढ़ने के कारण यहाँ पे कह सकते हैं नेट टोटल प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में इतना ग्रोथ नहीं हुआ है, लेकिन अगर रेवेन्यू वाइज देखें तो रेवेन्यू बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस साथ ही में क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों तरीके से रेवेन्यू यहाँ पे डिसेंट तरीके से ग्रो हुआ है। तो ये चीज़ आपको समझना है कि कंपनी का रेवेन्यू कम नहीं हुआ है, कंपनी ने अपने बिजनेस को बढ़ाया है, सिर्फ जो एक्सपेंसेस थे वो कंट्रोल में रख नहीं रख पाई, इसी वजह से यहाँ पे टोटल प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में थोड़ा बहुत आपको गिरावट मिलेगा as compare to year on year basis, साथ ही में quarter on quarter basis. Year on year basis की बात करें तो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो प्रॉफिट था, टोटल प्रॉफिट था वो तकरीबन आठ सौ छब्बीस करोड़ के आसपास। दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो नौ सौ सत्तर करोड़ के आसपास, और यहाँ पे अगर टोटल प्रॉफिट की बात करें तो तीन सौ बावन करोड़ के आसपास। तो इसी वजह से क्योंकि एक्सपेंसेस बढ़ गए, इसके पहले हमने देखा चार हज़ार करोड़ का एक्सपेंसेस था, फिर तीन हज़ार नौ सौ करोड़ का एक्सपेंसेस था, लेकिन अगर मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात करें तो चार हज़ार छः सौ करोड़ का एक्सपेंसेस हो गया, ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ छः सौ करोड़ का एक्सपेंसेस बढ़ गए। उसी वजह से आपको यहाँ पे प्रॉफिट में भी कम कह सकते हैं यहाँ पे गिरावट दिख रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें एज पर मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो चार सौ इक्कीस करोड़ का प्रॉफिट था। एज पर मार्च दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो सात सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास, और अगर मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात करें तो three ninety eight C R के आसपास यहाँ पे आपको कह सकते हैं नेट प्रॉफिट दिख रहा है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस 421 का कम होके हो चुका है 398, और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिने तो काफ़ी सारा कम है, उसमें 727 से कम होके 398। तो क्योंकि एक्सपेंसेस कंट्रोल नहीं हुए इसी वजह से यहाँ पे टोटल प्रॉफिट नेट प्रॉफिट में गिरावट ही है। सबसे पहले अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें, अगर फंडामेंटल्स की शुरुआत करें LIC housing की, तो सबसे पहले हमें मार्केट कैपिटलाइजेशन देखना है, वो है करीबन छब्बीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ का। काफ़ी बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन है और काफ़ी कह सकते हैं यहाँ पे डी I S का और एफ I S का ये one of the favourite stocks है। रेवेन्यू की बात करें, अगर पिछले चार क्वार्टर से अगर रेवेन्यू को कंपेयर करें specifically from March twenty twenty to March twenty twenty one, revenue constantly बढ़ते गया है। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखें तो वो भी बढ़ते गया है कि सिर्फ एक्सपेंसेस अगर देखें, एक्सपेंसेस में बढ़ा तो क्या, क्या पे कंट्रोल नहीं हुआ एज पर मार्च 2021 एक्सपेंसेस बढ़ गए, इसी वजह से आपको टोटल, टोटल प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में यहाँ पे गिरावट नजर आ रही है। लेकिन अगर एक्सपेंसेस को कंट्रोल में रखा होता तो यहाँ पे टोटल प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट दोनों में यहाँ पे कह सकते हैं यहाँ पे as compare to year on year and as compare to quarter on quarter दोनों तरीके से यहाँ पे जंप दिखता था।
म्यूचुअल फंड डेटा की बात करें एज पर मई 21 की बात, मई 2021 की बात करें तो 28 mutual funds have bought and 12 mutual funds have sold with a difference of around 36 lakh shares. 36 lakhs का डिफरेंस है, 36 lakh six nine sixty nine thousand five seventy five shares का डिफरेंस है between 28 mutual fund buying the, uh, buying investing in LIC and 12 mutual funds selling from LIC। तो जो डिफरेंस आ रहा है वो है 36 लाख 69,000 शेयर्स के आसपास। तो ये है मई मंथ का डेटा, एमएफ मंथ का डेटा। यह क्लियर दिख रहा है यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड कंपनीज है उसने मई मंथ में काफ़ी अच्छे से क्वांटिटी को बाय किया है। डीएसपी टैक्स सेवर फंड की बात करें तो DSP tax saver fund regular plan growth was the highest buyer of 16 lakh shares यहाँ पे उन्होंने बाय किया है। और अगर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो उन्होंने हाईएस्ट सेल किया है 9 लाख शेयर्स के आसपास, 9 लाख अस्सी शेयर्स के आसपास। तो यहाँ पे हाईएस्ट अगर बाइक बाइंग देखें तो डीएसपी टैक्स सेवर फंड और हाईएस्ट सेलिंग देखें तो ICICI Prudential equity fund. Returns percentage की बात करें तो हर एक आपको जो ड्यूरेशन है, whether it is 1 week, 1 month, 3 month, 6 months, 1 year, 3 years, 5 years and 10 years, हर एक ड्यूरेशन आपको ग्रीन में दिख रहा है। 1 वीक की बात करें तो करीबन 0.08%, 1 मंथ की बात करें तो 21%, 3 मंथ्स की बात करें अगेन 21%, 6 मंथ्स की बात करें तो 43%, एक साल की बात करें तो ऑलमोस्ट 85%, 3 साल की बात करें तो 5.4%, 5 साल की बात करें तो 11% और 10 साल की बात करें तो 131%। तो हाईएस्ट अगर शॉर्ट टर्म में अगर मोमेंटम रिटर्न मिला है वो एक साल और 6 महीने में, तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न मिला है। 1 ये मंथ की बात करें तो वहाँ पे भी ऑलमोस्ट 21% का रिटर्न मिला है पिछले एक महीने में, तो वो भी कह सकते हैं यहाँ पे अच्छा से ग्रो दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। आरएसआई की बात करें तो इस समय करीबन 72.5 के आसपास, 72.9 के आसपास चल रहा है। तो अभी भी यहाँ पे आपको कह सकते हैं स्कोप है, यहाँ पे अभी भी बाय कर सकते हैं, क्योंकि आज का जो रिएक्शन था that was totally based on sentiments, क्योंकि एक्सपेक्टेशन के हिसाब से रिजल्ट नहीं आया, इमीडिएटली शॉर्टर्स यहाँ पे कह सकते हैं, जो है वो हावी हो गए लॉन्ग्स पे, और इसी वजह से यहाँ पे LIC में आज शॉर्ट काफ़ी क्रिएट होते हुए दिखा है। एमएफआई की बात करें तो करीबन 84 के आसपास है, MACD 25.6, MACD signal 22.3, ATR की बात करें तो 16.7, एडीएक्स की बात करें तो 41.9, आरओसी की बात करें तो 21.9 और आरओसी 125 की बात करें तो 46.8 के आसपास आरओसी चल रहा है। तो टेक्निकल लेवल्स देखें तो काफ़ी इस, इस समय डिसेंट दिख रहे हैं। 30 डे एसएमए की बात करें तो 462 के आसपास था, जो बाय डिफॉल्ट उससे काफ़ी ऊपर आ चुका है ये स्टॉक। 50 डे एसएमए 438, 100 डे एसएमए 435 और 200 डे एसएमए की बात करें तो इस समय यहाँ पे 380 के आसपास। रिसेंट जो स्टॉक का हाई था करीबन 550 के आसपास था और अगर लो देखे स्टॉक का तो करीबन 480 के आसपास था। तो ये जो रेंज है आपका 480 से 550 का कह सकते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस का रेंज है, और उसी लेवल्स पे कह सकते हैं इस समय आपको आज का अगर क्लोजिंग देखें तो ऑलमोस्ट 494 के आसपास क्लोजिंग दिया है। वर्स्ट कम वर्स्ट सिनारियो चार चार सौ सत्तर तक ये स्टॉक आ सकता है। बाय ऑन डिप्स का स्ट्रैटेजी अपना ये स्टॉक में इस समय इन्वेस्ट करने के लिए, और अगर ऊपर की तरफ गया तो 550 पे थोड़ा बहुत ऑफलोडिंग कीजिए और अच्छे से इस स्टॉक को होल्ड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि एंड ऑफ द ईयर तक काफ़ी अच्छा रिटर्न्स आपको स्टॉक्स में मिल सकता है।
NSE delivery report की बात करें फ्रॉम फर्स्ट जून से फिफ्टीन जून के अगर एनएसई डिलीवरी रिपोर्ट्स देखें तो एवरेज अगर परसेंटेज देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 25 टू 30 परसेंट का डिलीवरी परसेंट दिख रहा है हर दिन। लोएस्ट अगर बात करें तो वो था करीबन यहाँ पे seventeen percent seventeen point zero six percent के आसपास ग्यारह जून को। और अगर क्वांटिटी का एवरेज देखें तो करीबन वो एवरेज है पाँच से छः लाख का हर दिन यहाँ पे मोमेंटम हो रहा है। लेकिन हाईएस्ट अगर देखें तो महीने की शुरुआत में ही चौदह ग्यारह लाख, उसके बाद चौदह लाख, फिर बाईस लाख, फिर थर्टी नाइन लाख जो हाईएस्ट था उस दिन यहाँ पे सिक्स फोर्थ जून को यहाँ पे thirty nine lakh quantity add हुई थी ऑन डिलीवरी बेसिस। तो ये कह सकते हैं अट्रैक्टिव है मंथ यहाँ पे LIC के लिए, क्योंकि काफ़ी सारा करेक्शन यहाँ पे अगर महीने की शुरुआत करें तो महीने की शुरुआत में स्टॉक बुलिश मोड में था, फिर due to quarter four numbers इस समय बेरिश में आ गया, तो वापस आपको एक री एंट्री का चांस मिल रहा है इस लेवल पे। री एंट्री कीजिए स्टॉक में, जिन्होंने ऊपर प्रॉफिट भी किया और जिन्होंने इन्वेस्ट करने नहीं किया स्टॉक में, बहुत ही अट्रैक्टिव लेवल से इस समय इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए। वन डे चार्ट पैटर्न की बात करें तो वन डे में देख रहे हैं आज के दिन पे हमने शुरुआत की थी करीबन 522, 520 का 22 का कल का क्लोजिंग था, वहाँ से गैप डाउन ओपनिंग हुआ, जो दिन की शुरुआत हुई थी करीबन 516-17 के आसपास, और वहीं से ये स्टॉक नीचे की तरफ कॉन्स्टेंटली आते हुए दिखा है। वन मंथ चार्ट पैटर्न की बात करें तो वन मंथ में जो रिसेंट इसका बॉटम था वो था 425 के आसपास, और इस समय हम जो हाईएस्ट देख रहे हैं वो था करीबन 540 के आसपास इसने रिसेंट हाई किया था। वन ईयर की बात करें तो वन ईयर में स्टॉक एक साल का जो बॉटम है स्टॉक का वो 258 के आसपास था, और हाईएस्ट हम जैसे जानते हैं साढ़े पाँच सौ तक आज ये स्टॉक पिछले एक साल में गया है। तो बहुत ही बेहतरीन लेवल है स्टॉक पे, इस, इस समय इस, ये स्टॉक में आप इन्वेस्ट कीजिए, अच्छे से होल्ड कीजिए, साढ़े पाँच सौ छः सौ के बीच में इसको एग्जिट कीजिए थोड़ा बहुत क्वांटिटी, और बाकी का क्वांटिटी होल्ड कीजिए। जब तक LIC का आईपीओ लॉन्च नहीं होता है तब से आपको बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है उस पर्टिकुलर लेवल्स पे। आपके स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल नंबर, मेरा ईमेल आईडी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फ्लैश हो रहे हैं, साथ ही में मेरा वेबसाइट का नाम भी फ्लैश हो रहा है। अगर आपको इक्विटी में, कमोडिटीज़ में, करेंसी में किसी भी सेगमेंट में इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेडिंग करना है या फिर ट्रेनिंग लेना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही में आपके एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो या फिर नए पोर्टफोलियो के लिए कंसल्टेशन या कोचिंग की जरूरत है, वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए, एग्जैक्टली आपके हर एक प्रॉब्लम का उस कंसल्टेशन को कोचिंग में सॉल्यूशन मिल जाएगा। Thank you.